ये देखिए, ये दिवे तस्वीरे ये भी कही जाएंगी क्योंकि ये जो श्रमिक हैं, ये वो श्रम साध्य लोग हैं जिनोंने इस मंदिर के निर्माण में भाग लिया है और पुष्प बरशा कर रहे हैं यही बात प्रदान मंदिर को बातियों से अलग करती है, ये भाग बताता है, जो नीव के पत्थर हैं, जिनोंने दिन रात महनत करकर सर्दी, बरसात, ठंड में, गर्मी में जो इस तरह से महनत की हैं और इभव्य राम मंदिर का निर्मान की आया है, यही असली नीव के पत्थ तो यह अपने आप में सिर्फ श्रमिक नहीं है, यह श्रम वीर है, यह असली राम भक्ते हैं, जिनकी महनत कर यह राम मंदिर खड़ा हूँ, प्रखर, इनको इसलिए श्रम देवता कहा जा रहा है, और सच में यह एक जो चलन और यह जो भाव, जिसमें कहते हैं कि जाकी रह भावना जैसी प्रभ मूरत देखी 33, तो इनके अंदर भी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जो भाव देखते हैं, उन्होंने एक नया रूप दिया है, जो श्रम वीर है, त्रेता यूग में जैसे वानर सेना थी, त्रेता यूग में जो कार्य वानर सेना ने किया, ठीक उ श्रम सेना है, आपने निश्ची तोर पर कहा, और इस मंदिर के दुसाद्ध मंदिर के नर्मान में जिस तरह से इन श्रमवीरों का योग गान रहा है, उसको अलंकरित करते हुए प्रधान मंत्री, पुष्प गुच्छों के द्वारा, पुष्पों के द्वारा, और ये न श्रम करने के बदले, वो राम जनम घुमी ट्रस्ट को ही में दान करके चला जाओंगा, तो वो महादान है, एक श्रमिक जिसने जो पूरी कमाई की मंदिर के निर्मान के दौरान, वो समस्त कमाई, अपनी समस्त आये, अगर राम मंदिर ट्रस्ट को दान कर देता है, मैं मान जी, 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 निश्चे तो और पर तो ये जो द्रिश हैं, ये अबूत पूर्व है, ये दरसल इसको कहा जाए कि ये द्रिश भी आँखों में बिठा लिया जाए, तो गलत नहीं होगा जिस तरह से राम की प्रतिमा, जिन्नों ने गड़ी दरसल, वो जो इस राम के पूर जी, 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